वर्ड कप 2023 में गुरुवार 26 अक्टूबर की रात को इंगलाइन को एक और सर्मनाक हार का सामना करना पड़ा सिरलंका ने महज 25 ओवर में ही इंगलिस टीम को पठखनी दे डाली इस हार के बाद इंगलाइन का वर्ड कप से फाइनल रेज से बाहर होना लगभगता है वो अब तक 5 मैचों में 4 मैच गवा चुकी है वर्ड कप में इस खराब परफॉर्मेंस पर इंगलिस कप्तान जॉस बटलर बेहत निरास नजर आये उन्होंने सिरलंका से मैच के बाद अपने टीम की कमजोरियां उजागर करने के साथ साथ खुद को भी खुब कोसा जॉस बटलर ने कहा या अविस्वस्निय रूप से बेहत कठिन और निरासा जनक टूनामेंट रहा है मैं अपने आप से बेहत निरास हूँ और अन्हे खिलारी भी खुद से काफी निरास है क्योंकि हमने अच्छा परदर्सन नहीं किया मैंने अपने खिलारियों की कोशिसों में गलती नहीं निकाल रहा हूँ लेकिन यह साफ है कि हम सब ने अच्छा परदरसन बिर्कुल नहीं किया मेरे पास टीम के इस खराब परदरसन के लिए इस वक्त कोई जवाब नहीं है एक कप्तान के तौर पर आप खुद भी अच्छा परदरसन करते हुए टीम को लिड करना चाहते हैं लेकिन मैं इस भूमिका को निभाने में काफी पीछे रह गया हूँ बटलर ने कहा इमंदारी से कहूँ तो ऐसा नहीं है हमारी टीम में कई अनुभवी खिलारी हैं वे इस तरह के हालात से पहले भी मुखादिव हो चुके हैं आप रातो रात एक खराब खिलारी नहीं बन जाते हैं हमारे लिए सबसे बड़ा फ्रस्ट्रेशन यही है कि हम अपने बेहतर खिल से बहुत पीछे रह गया है इसके अलावा अन्य कोई कारण फिलाल मुझे नजर नहीं आ रहा है बटलर ने आगे कहा कि टीम चेरन हमारी समस्या नहीं है हमारी समस्या परफॉर्म न कर पाना है मैदान पर टीम के जो भी खिलारी मुझूद रहे वो तैमानकों के हिसाब से बहुत दूर रहे जिस तरह की गलतियां हमने की आमतोर पर ऐसा नहीं करते हैं यहां तक कि हम बेसिक चीजे भी ठीक से नहीं कर पाएं